हालो स्टुडेंट्स, गुड़ मॉर्निंग, हालो बच्चों आज हम लोग चाप्टर 12, पार्ठ बारा, है ना? काउन सा? चाप्टर 12, पेज नमबर 34, आज हम लोग पढ़ेंगे आंकी मात्रा, काउन सा मात्रा पढ़ेंगे? आंकी मात्रा, है ना? आंकीम मात्रा को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, बिंदु या अनुश्वार कहते हैं, क्या कहते हैं, बिंदु या अनुश्वार, है ना, इसकी गिंती स्वारों में नहीं हूती है, किसकी आंकीम मात्रा, ना तो ब्यांजनों में की जाती है, है ना, इसकी गिंती ना तो स्वार में हुती है और ना ब्यांजनों में इसको क्या कहते हैं आयोग्यावा कहते हैं है ना इसकी गिंती ना तो स्वार में हुती है और ना ही ब्यांजनों में तो हम लोग इहां काउन सी मात्रा देख रहे हैं आंकी जहां बिंदी जैसे लगा हुआ है ना इहां उसको क्या काउंट सी मातर बोलते हैं बिंदु या अनुस्वर तो आगे पढ़ेंगे आ प्लास इहां बिंदु है प्लास डा प्लास बडा आ की मातरा क्या पढ़ेंगे अंडा, पा प्लास, ता प्लास, बिंदू, प्लास, गा, क्या पढ़ेंगे, पतंग, बा प्लास, बिंदू, प्लास, दा प्लास, रा, बंदर, पढ़कर समझे, यहां क्या क्या लिख्या हुआ है, उसको क्या करना है, पढ़ना है और समझना है, यहाँ पे दिख रहा है ना छोटा-छोटा रेटे कलार में क्या हुआ है बिंदू अंग, रंग, संग, धंग, बंद, डग, कस, मंद, जंड़, यहाँ मात्रा है इसलिए क्या हुआ जंड़, ठंधा, कंगा, अंधा, चंदा, ठंदा, गंदा, नंगा, चंगा, कंगा, है ना आगे देखेंगे पढ़ो आओ समझो इसको हम लोग पढ़ेंगे मंदीर यह संकर भगवान का मंदीर है किसका मंदीर है संकर भगवान का मंदीर है जहां हम लोग क्या करने जाते हैं पूजा करने के लिए है ना मंदीर की चोटी पर केशरिया रंग का जंडा लहरा रहा था समाज में आ रहा है ना कि यहां पर क्या कहा गया है मंदीर के चोटी पर केशरिया रंग का जंडा लहरा रहा है काम सकलर का केशरिया रंग का मंदीर के बगीचे में मोर घूम रहा है मोर बहुतु सुन्दर है मोर कैसा है बहुतु सुन्दर मंदीर गंगा किनारे स्थीत है गंगा के किनारे में स्थीत है है ना गंगा का पानी बहुत ठंधा है संजय मंगल और संगीता मंदिर में गए कौन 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 गए मंदिर में संजय मंगल और संगीता यह तीनों कहां गए मंदिर में गए तीनों ने मंदिर का घंठा बजाया क्या बजाया घंठा मंदिर में पंदित जी ने आरती की पंदित जी ने सबको अंगूर दिये आरती के बाद तीनों बाहर आए बाहर पेड़ पर लंगूर और बंदर बैठे थे कौन-कौन बैठे थे लंगूर और बंदार यहाँ पे देख रहे हो ना पेड़ में एक हाथ से देखो कैसा डाली पकड़ लिया है है ना यहाँ पे कौन-कौन है लंगूर और बंदार है ना आगे देखेंगे अभ्यास में पेज नमबर 35 में है ना अभ्यास पेज नमबर 35 एक्सर्साइज है ना का नमबर में देखेंगे चित्र देखकर खाली स्थान भरिये इहाँ पे दिया हुआ है उसको क्या करना है खाली अस्थान भरना है इहाँ पे पिक्चार देखने से कौन सा मात्रा लगाना है बिंदू अंकी मात्रा है ना तो इहां क्या होगा यह क्या है हांस क्या है हांस तो हा में क्या लगाएंगे बिंदू या क्या बोलते हैं अनुश्वार है ना तो यह क्या है हांस पंखा पा में बिंदू लगाएंगे और क्या है खा की खा में बढ़ा की मात्रा तो क्या पढ़ेंगे पंखा, बा, ये क्या है, मंकी, बंदर है ना, बा लिखेंगे, उपर क्या लगाएंगे, बिंदू, दा, रा, तो क्या होगा, बंदर, ये सभी जानते हैं, सभी उडाते हैं पतंग, है ना, पा, ता में, बिंदू की मात्रा लगाएंगे, उपर, गा, क्या पढ़ेंगे, पतं नीचे देखेंगे खानमबर में सही जगा पर आंकी मात्रा लगा कर सब्दों को सुद्ध करके लिखिए यहाँ पर क्या है? यहाँ पर दिया हुआ है सब्द उसमें सही सब्द बिंदु लगा के क्या करना है? अपन को सुद्ध करके लिखना है राग तो इहां राग नहीं तो क्या बोलते हैं यहां रंग तो कौन सा किस में लगेगा कौन सा बिंदू लगेगा अनुस्वार या बिंदू या आंग की मात्रा भी बोलते हैं न तो इहां बिंदू लगाएंगे तो क्या होगा रंग यहां भिंडी, भिंडी लिखेंगे तो यहां भा, भा में छूटी की मात्रा, यहां पे बिंदू लगाएंगे, डा में बड़ी की मात्रा डी, क्या पढ़ेंगे भिंडी, बंदू, यहां पे बिंदू नहीं लगाया गया है, है ना, अपने को क्या करना है, बिंदू लगाना है तो बा में बिंदू लगाएंगे दा में बढ़ाओ की मातरा का बंदूग यहां कौन सी मातरा है सा में बढ़ी की मातरा बढ़ी की मातरा लगाएंगे उसके बाद में बिंदू लगाएंगे सींग जंगल जा में क्या लगाएंगे बिंदू गाला क्या होगा जंगल, संतान, तो इसमें, किसमें बिंदू लगाना पड़ेगा, सा में, संतान, पंक, यहाँ पे क्या करेंगे, पंक, पंक लिखेंगे हैं ना, तो पा में बिंदू लगेगा, खा, पंक, सुगंद, सा में, काउन सी मातरा है, छोटाव की मातरा, गा में, बिंदू लगाएंगे, धा, सुगंद, संदेश, सा में, बिंदू लगाएंगे, दा में, एकी मातरा, सा, संदेश, है ना, गा नंबर में देखेंगे, सही सब्द से रिक्त स्थान भरिये, यहाँ पे दिया देखके क्या करना है खालियस्थान भरना है जंगल में बंदर क्या खा रहा था हवा हवा की अंगूर क्या खा रहा था अंगूर है ना तो इहां हम लोग लिखेंगे अंगूर खा रहा था खा रहा है जंगल में बंदर अंगूर खा रहा है संजय खालियस्थान चला रहा है क्या चला रहा है बंदूग लंगूर तो यहाँ पे क्या लिखेंगे संजय बंदूग चला रहा है घा नमबर में देखेंगे सही सब चुनकार वाक्या पूरे कीजे यहाँ पे भी दिया हुआ है उसमें से चाट के क्या करना है खालियस्थान भरना है मोर बहुतु क्या है क्या लिखेंगी है सुन्दर अंगूर क्या लिखेंगे मोर बहुतु सुन्दर है हा ना फर्स्ट नमबर में क्या लिखेंगे सुन्दर सेकेंड नमबर पंडित जी ने खाली अस्थान बजाया क्या बजाया संक तो लिखेंगे पंडित जी ने संक बजाया थार्ड नमबर में देखेंगे पेड पार क्या बैठा था पेड पार लंगूर बैठा था ओके तो इसको आप लोगों को क्या करना है घर में बैठ कर इसको भरना है अपने बुक में ओके थैंक यू इस्टुदेंट्स